देखे आए दिन बिहार SSC को लेके ऐसा चौकाने वाला न्यूस सब सामने आता है जिसको सुनने के बाद मतलब की दिमाग शकरा जाता है एक तो आठ साल के बाद बिहार SSC की ओर से वेकेंसी आया छे महिना लगा फॉर्म भराने में और फिर उसके बाद एलेक्शन आ गया तो आचार संहिंता को लेके एक्जाम नहीं वाँ फिर उसके बाद 65% रिडिवेशन के वज़े से पूरा मामला फसा और उसके बाद ये जब सिस्टम सब कुछ हो गया तो फिर आयोग ने सोचा अच्छा तो आयोग बोला कि देखो अब हम लेंगे ऑनलाइन परिक्षा जो की एक तरीके से अच्छा माना गया ठीक है कि अच्छा है कि ऑनलाइन परिक्षा में पारदर्शिता बनी रहेगी लेकिन अब डिमांड ऐसा उठ रहा है और चात्रों के तरफ से ही उठ रहा है देखिए आयोग के इसमें कोई हाथ नहीं है गौर्वर्मेंट के इसमें हाथ नहीं है छात्रों के ओड से ही दिमांड दिमांड वो वीडियो में आप लोग सुनिएगा लाइव बिल्कुल सब को सुनिएगा ठीक है और उसका अधम आज का ऑथेंटिक अखबार में जो सारा डीटेल दिया गया उसके बारे हमनों बात करेंगे तो बैसिकली इनका डिमांड सीधा CM सहाब से है और आयोग से है ठीक क्या इसके उपर थिंकिंग है कि online exam से आप संतुष्ट हैं या आप लोग offline ही चाहते हैं offline परिक्षा में भी चात्रनेता के ओर से clear demand यह हो रही है कि भाई परिक्षा अगर हो offline में ही हो तो जल्दी जल्दी date दिया जाए दूसरा हमको OMR का carbon copy मिलना चाहिए साथी साथ question paper मिलन चाहिए ठीक है यह दो तीन demand important है कि जल्दी examination decide हो बता दिया चाहिए जल्दी से जल्दी लिया चाहिए दूसरा OMR कारवन को पी मिलना चाहिए और question paper मिलना चाहिए और बाकी मतलब यह demand है कि जैसे BPSC एकदम पारदर्चाह साथ exam लेती है offline mode में उसी तरह की से आप भी conduct करव ठीक है इसको हम लोग detail में देख लेते हैं हम लोग ठीक है चलिए देखेगा तो बिहार SSC इंटर स्तरिय परिक्षा offline कराने की मांग को लेकि यह बैठक basically हुई थी और इसका हम authentic पूरा वीडियो दिखा देंगे आप लोग वीडियो भी पूरा अच्छा से बात सुन लीजे में लगबग 13,000 इंटर स्तरिय पदों के लिए दुईतिय इंटर स्तरिय पहाली आई थी ठीक है इसमें 26 लाग से अधिक अभियार्थियों ने फॉर्म भरा था लेकिन अभी एक साल बाद भी परिक्षा इतिती घोसित नहीं हुई है इधर हाल ही में बिहार SSC ने परिक्ष परिक्षा जो है ऑफलाइन हुआ करती थी परिक्षा इतिती घोसित नहीं की गई है आयोग ने ऑनलाइन परिक्षा कराने घोशना के बाद अभियार्थियों का विरोध सुरू हो गया है ऑनलाइन परिक्षाओं में कंप्यूटर सिस्टम हैक कर धानली सेटिंग की से अभियर्थी काफी डरे हुए हैं परिक्षा पहले की तरह ऑफलाइन कराने की मांग को लेकर बुद्वार को ललित नरायन मितला विश्वित द्याले केमपस में छात्र नेता दिलिप कुमार के नेतित्त में बिहार सेसी इंटरस्त तरिया परिक्षा के अभियार्थियों होती है चात्र ने बिहार सरकार और आयोग से मांग किया कि लाखों में धावी मंदार विरोजगार चात्रों के हित में परिक्षा ऑफलाइन करवाई जाए या ऑनलाइन परिक्षा करानी है तो किसी बदनाम संस्था से ना कराकर TCS से जो है परिक्षा करवाई जाए बैटक ठीक है तो I don't think so कि किसी को कोई दिक्कत होना चाहिए लेकिन बिहार SSC ने क्या किया है बिहार SSC ने Beltron को ही बोल दिया है कि भाई Beltron आप जो है एजनसी का चैन करिए ठीक है और एजनसी का चैन करके आप जल्दी जल्दी एक्जाम जो है कंड़क करवाईए हमारे समझ से बिहार SSC को इस चीज को अपने हाथ में रखना चाहिए था खुद टेंडर निकालना चाहिए था खुद एजनसी फाइनल करनी चाहिए थी लेकिन Beltron को दे दिया गया Beltron जो है आप सब जान रहे हो टाइम टू टाइम इनके ओपर काफी आरोप लगता रहा है इनका एक्जाम में गरबड़ी को लेके ठीक है फिलहाल Beltron का एक्जाम जो है देखे 15 सेप्टेंबर से एक्जाम है DEO वाला और उसका एक्जाम जो है देखे TCS ही ले रहा है ये भी अगर ऑनलाइन हो तो TCS के पास अगर जाए बाद तो TCS भाई उस पे ट्रस्ट एक है तो TCS जो है अच्छा से एक्जाम लेगा आदरवाइस दूसरे जो है ऑनलाइन में माफिया सब बैठे हो है अब आप लोग वीडियो भी देख लीजिए उसके बद आप लोग का सारा ड आप हैं अब हैं यहां मिले हैं तो इनका दर्द झणक रहा है कि ऑनलाइन परिक्षा होने जा रही है उसको लेकर इन लोगों के मन में काफी चिंटाए हैं धांदली सेटिंग को लेकर ये लोग डरे हुए हैं, समय हुए हैं, और सरकार से और BSSC से ये मांग कर रہे हैं, कि आफ लैन परिक्षा ली जाए, जैसे पहले ली जाती थी, और दर्भंगा के, मुझभपरपूर के और बिहार के अलग-अलग जीलो के छपरा हो, गया हो, ऑनलाइन सिंटर में खुले आम धांदरी होती है, जैसा कि पिछले साल भी STET में खुल कर सामने आया, इस साल भी STET में खुल कर बाते सामने आई, और अभी जो बाते सामने आई की, की बिões को दिया जा रहा है परिच्छा कराने के लिए, और बिव्ल्ट्रोन का मतलब ही है, धांदरी सेटिंग, परजिवारा, पैसा वशूली, गैंग, और बिल्ट्रोन को परिच्छा करवाने की जिमेंबारी अगर दी जा रही है, अगर ये बात सही है, तो फिर तो इ परिक्षा देने का कोई मतलब ही नहीं रहा जाएगा में धावी ऐस्टुएंट्स के लिए, क्योंकि फुलेयाम बिल्ट्रॉन के द्वारा फोन करके पैसे की मांग की जाती है, चाहो एस्टीटी का मामला हो, या कोई और परिक्षा का मामला हो, इसलिए ये जो परिक्षा का म हमें हैं, और चिंतित है कि ओनलाइन परिक्षा में हम लोगों का क्या होगा, पर हाई करने से क्या होगा जब धानली सेटिंग ही हो जाएगी, और इसलिए हम भी सरकार से मांग कर रहे हैं, नितीश कुमार जी से मांग कर रहे हैं, और BSSC से मांग कर रहे हैं, कि BSSC दूतिय बहाली को पूरा किया जाए जिसमें OMR सिट की कारवन कॉपी कोस्टन बुकलेट दिया जाए परिच्छा समापती के बाद अभियर्तियों को और परिच्छा के बाद आंसर की जारी हो जब रिजल्ट आए तो कटप सभी का मार्क जारी होना चाहिए यह एकदम समझे कि बहुत तावस्सक है और साथ में अगर ऑनलाइन भी परिच्छागर हो रही है हलाके